Good morning everybody. Hello, how are you? I hope you will be fit and good. मुझे उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ होंगे इस कोरोना काल, वैश्विक कोरोना महामारी के समय। Friends, your heartily welcome in Vivekananda online classes. आप सबका हार्दिक अभिनंदन है विवेकानंद की ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों, आप आपकी स्क्रीन पे आपकी टेक्स्ट बुक, टेक्स्ट बुक का <clears throat> first text book first flight का आ, को देख रहे हो। स्क्रीन पे आपकी फर्स्ट फ्लाइट जो ज़्यादा नंबर की है इसको देख रहे हो। इसका कल अपन ने लास्ट ऑडियो लेक्चर में first chapter a letter to God यानी ईश्वर को पत्र। विश्वास में इतनी ताकत होती है कि पहाड़ों को भी ला देती है। इंडियन पृष्ठभूमि में ये ज़्यादा काम करती है, पर देखो ये विदेशी पृष्ठभूमि का पार्ट है, यहाँ पे भी ये चैप्टर है, तो यहाँ पे भी ये चीज़ अपन को देखने को मिल रहा है कि विश्वास से कैसे एक लेंचो जो एक किसान है विदेशी, उसकी फसल को पूरी ओलावृष्टि ख़त्म कर देती है और वो ईश्वर में कितना फेथ, गॉड में कितना फेथ रखता है कि वो गॉड को लेटर लिखता है। जो अपन ने जहाँ से इसको लेफ्ट किया था वहीं से आज now I am starting it again, मैं इसको फिर से प्रारंभ करने जा रहा हूँ। Please open your book and try to understand with me. मेरे साथ इसे समझने का भी प्रयास करें कि एक किसान की अच्छी फसल तैयार थी, खाली उसे उम्मीद थी कि एक अच्छी मूसलाधार बरसात आ जाए या मूसलाधार नहीं आए तो हल्की फुल्की बौछार आ जाए ताकि मेरी फसल दुगनी हो जाए। जैसा उसने सोचा वैसे शाम होते होते उत्तर पूर्व के बादल वहाँ आ, आ गए और आने के बाद उन्होंने अच्छी बरसात की। तो उसे लग रहा था कि बड़ी बूंदें दस सेंट के रूप में, यानी उसका अनाज जस्ट डबल होने वाला था, ले और छोटी बूंदें पाँच सेंट के रूप में वो मान रहा था। लेकिन जल्दी ही वो बरसात मूसलाधार हवाओं में बदल गई और ओलावृष्टि, हेल स्ट्रॉन्ग हेल स्ट्रॉम वहाँ गिरने लगे, ओले गिरने लगे और फसल बर्बाद हो गई। उसके बाद देखो उसकी क्या मनोदशा रहती है। जो दोस्त मेरे पिछले ऑडियो लेक्चर को नहीं सुन पाए थे उनके लिए मैंने एक समराइजेशन किया इस चैप्टर को दोबारा से। <clears throat> अब इसके बाद उसकी क्या मनोस्थिति रहती है, वो कैसे अपने विश्वास को टूटने नहीं देता गॉड में और उसे क्या रिटर्न्स मिलता है। <clears throat> गॉड माध्यम बनाता है किसी न किसी को, वो सब कृपा तो गॉड की होती है दोस्तों। <clears throat> ब्लेस तो आशीर्वाद तो गॉड का ही होता है। But in the hearts of all who lived in that the solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. लेकिन उस घाटी के बीच अकेले मकान में रहने वाले उन सभी लोगों के दिल में एक ही आशा थी, भगवान से सहायता। Help from God, from means से, भगवान से सहायता, होप यानी आशा दोस्तों, हेल्प एंड सहायता। Don't be so upset, even though this seems like a total loss, remember no one dies of hunger. Lencho अपने पूरी फैमिली को कह रहा है, क्या कह रहा है देखो, वो ये कह रहा है कि याद रखो कि कोई भी भूख से नहीं मरता। और ये बात कही और सुनी जाती है कि कभी कोई भूख से नहीं मरता। जिसने अपन को जन्म दिया है वो अपनी व्यवस्था भी करेगा। कहने का तात्पर्य अपनी देसी भाषा में ही है। That's what that is what they they say no one dies of hunger भूख से कोई नहीं मरता। ऑल थ्रो द नाइट संपूर्ण रात्रि। Lencho thought only of his one hope पूरी रात्रि। इसी लेंचो अपनी इसी आशा में सोचता रहा। क्या सोच रहा है देखो वो। One of the help of God कि भगवान से उसे सहायता मिलेगी। Whose eyes as a had been be instructed see everything even what in deep in one's conscious उसकी भगवान ही है जो भगवान से उसे सहायता मिलेगी, जैसा कि उसे सिखाया गया था, पहले बताया गया था कि भगवान ही है कि भगवान की आंखें सब कुछ देखती है, यहाँ तक कि उनके अंतर्मन अंतर्मन में कॉन्शियस यानी अंतर्मन में क्या चल रहा है, अपने आंतरिक विचार क्या चल रहे हैं, ये भी भगवान आराम से महसूस कर लेता है। ये सब लेंचो <clears throat> सोच रहा है ईश्वर के लिए। तो मेरी ये दशा ईश्वर से छिपी हुई नहीं है, गॉड से। Lencho was an ox of a man. कहने का तात्पर्य है दोस्तों की लेंचो एक बड़ा परिश्रमी आदमी व्यक्ति था। उसने खेतों में एक जानवर की तरह, ऑक्स यानी बैल की तरह काम किया, working like an animal in the field. खेतों में एक एनिमल्स जानवरों की तरह, फील्ड्स यानी खेतों में जानवरों की तरह कार्य किया। But still he knew how to write, लेकिन इसके बावजूद भी वह थोड़ा बहुत लिखना पढ़ना जानता था खेतों में, यानी कि ये नहीं कि टोटली वो कम्प्लीटली मजदूर था, अनलिटरेट पर्सन था। The following Sunday at day break he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. It was nothing less than a letter to God. <clears throat> आने वाले रविवार को सूर्य डे ब्रेक यानी सूर्य उदय के समय उसने एक पत्र लिखना प्रारंभ कर दिया दोस्तों। लिखने के बाद जिसे वो स्वयं शहर लेके जाएगा और वहाँ वहाँ उसे डाक में डालेगा। और ये भगवान को एक पत्र के अलावा और कुछ नहीं था, ताकि भगवान से हेल्प ली जाए। God is road, if you don't help me my family and I will be go hungry this year. I need a hundred pesos in order to sow my field again and to live a until the crop comes because the hailstone. पत्र में दोस्तों देखो क्या लिखा है, उसने क्या लिखा है। उसने लिखा कि भगवान यदि आप मेरी सहायता करना चाहते हो, आप मेरी यदि मेरी सहायता नहीं करोगे तो मैं और मेरा परिवार भूखे मर जाएंगे। मुझे अपने खेतों में दोबारा बीज बोने के लिए और जब तक नई फसल जीवित और नई फसल नहीं आ जाती जब तक जीवित रहने के लिए सौ पेसोज की ज़रूरत है। दोस्तों मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि अलग अलग देशों की अलग अलग मुद्राएं हैं। ये मुद्रा के रूप है, जैसे जापान में येन है, इटली में लीरा है, ईरान इराक में दिनार है, बांग्लादेश में टका है, भारत पाकिस्तान में रुपया है, रूस में रबल है, फ्रांस में फ्रैंक है। तो ये सौ पैसों की वो मांग करता है ईश्वर से। Because I hail stone, क्योंकि ओलावृष्टि से इतना कह के छोड़ देता है। He wrote to God on the एनवलप लिफाफे पे, एनवलप यानी लिफाफे पे वो भगवान का नाम लिखता है जहाँ उसको पोस्ट करना था। बट the letter inside, और लिफाफे के अंदर पत्र डालता है। And still trembled went to town, कस्बे में <clears throat> उसने लिफाफे पर ईश्वर को, ईश्वर को इतना कह के संबोधित किया, लिखा और भीतर पत्र को डाल दिया। अब वो परे, परेशान सा शहर गया। At the post office he placed stamp on the letter and a dropped it into the mail box. वहाँ उसने उसे एक डाक टिकट लगाई और उसे जो मेल बॉक्स डाक पेटी होती है उसमें उस पत्र को उसने डाल दिया। वन ऑफ द, अधिकांश लोगों का ये मानना है कि इतनी अनलिटरेट, इतनी असाक्षरता भारत जैसे पिछड़े हुए देशों, पिछ, भारत के कुछ पिछड़े हुए हिस्सों में होती है, लेकिन देखो दोस्तों ये विश्वास सब जगह होता है, बस मानने का तरीका अलग-अलग है लोगों का। One of the employees who was a postman also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him, him the letter to the God, letter to God. एक कर्मचारी जो डाकिया था, पोस्टमैन से तात्पर्य आप सब you know also डाकिया है, डाकघर में था। डाकघर में तो नो डाउट डाकिया और पोस्ट मास्टर और अन्य कर्मचारी लिपिक वगैरह होते ही हैं। तो एक कर्मचारी जो डाकिया था तथा डाकघर में सहायता भी करता था वो सबकी, उसने उस पत्र को उठाया और वो उसने अधिकारी के पास जोर से हंसता हुआ उसको लेके गया। दोस्तों वो अपने जो ऑफिसर था, ऑफिसर कौन, पोस्ट मास्टर होता है, पोस्टमैन एक डाकिया और पोस्ट मास्टर उनका जो अधिकारी होता है, डाकपाल कह सकते हो दोस्तों उसको, पोस्ट मास्टर को अपन। और हंसता हुआ दिखाता है कि देखो भगवान के नाम से पत्र को प्रेषित किया गया है, भगवान के नाम से पत्र है। Never in his career as a postman had he no known that address. अपने पूरे जीवन काल में पोस्टमैन ने कभी इस पते के नाम से कोई पत्र को नहीं पाया था कि इस पत्र, इस पते पे कोई पत्र पहुंचाया जाए। The post master a fat amiable, जो डाकपाल था वो मोटा और एमिएबल से तात्पर्य दोस्तों है मिलनसार व्यक्ति, जो जिसमें बहुत अधिक सामाजिकता होती है। Fellow also the broke out of laughing, जो बहुत ही मिलनसार व्यक्ति था वो भी हंस पड़ा, लेकिन लगभग तुरंत ही वो गंभीर हो गया। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, इमीडिएटली यानी तुरंत, ही टर्नड सीरियस, गंभीर होना। टेपिंग यानी थपथपाना, लेटर ऑन his desk, अपने डेस्क को हल्के से थपथपाते हुए, कमेंटेड यानी टिप्पणी करता, what faith, भाव आवेश में आके कितना अजीब और गरीब विश्वास है। I wish I had the faith of the man who wrote this letter, काश मेरे पास भी इतना ही विश्वास होता और मैं भी भगवान को ऐसे पत्र लिखा होता।
It is imagine of post master ये डाकपाल की एक इमेजन है, कल्पना है कि ऐसा विश्वास मेरे में भी होता। Starting up a correspondent with God कि मैं भी भगवान से पत्राचार प्रारंभ करता, करना था, मुझे भी ऐसा विश्वास, मुझे भी काश गॉड ने दिया होता। So in order not to shake the writer's faith in God the post master came up with an idea answer the letter दोस्तों, इसलिए लेखक की भगवान में आस्था न डिके, न टूटे। इसलिए डाकपाल ने इसका उत्तर देने का निश्चय किया। पोस्ट मास्टर ने पत्र का कि उत्तर दिया जाए, प्रत्युत्तर दिया जाए। जिस भी बंदे ने पत्रवाहक ने पत्र भेजा है, उसका विश्वास ईश्वर से न टूटे। But when he open it लेकिन जब जैसे उसने पत्र खोला it was evident to answer it he needed a something more than the goodwill ink and paper तो पत्र खोलने के बाद उसने पाया कि उसे सद्भावना स्याही और कागज़ से भी अधिक कुछ चाहिए। कि खाली पत्र लिखने के लिए तो कलम और स्याही और सद्भावना ही नहीं गुडविल यानी सद्भावना से तात्पर्य अच्छी अच्छा अच्छी सहानुभूति किसी के लिए। But he stuck to his resolution he asked for money from his employees उसे अधिक क्या चाहिए कि लेंचो ने सौ पैसों की डिमांड की थी, सौ पैसों तो उसने अपने <clears throat> डाकपाल ने, उसने अपने कर्मचारियों से धन मांगा। He himself gave part of his salary उसने अपने स्वयं के वेतन का भी बहुत बड़ा पार्ट उसमें दिया। And several friends of his were obliged to give something from an act of charity जब उसने खुद ने, पहले कोई एग्जाम्पल खुद को बनाना पड़ता है तो अपनी सैलरी का बहुत बड़ा हिस्सा उसने जब दिया वेतन का, अपने कुछ मित्रों को भी इस दान कार्य को देने के लिए उसने एग्जाम्पल रख के बाध्य किया, भाई तुम भी दो। It was a impossible for him to gather together the hundred pesos ये मुश्किल था कि सौ पैसे पूरे कर्मचारी एकत्रित करें। So he was able to send post master ने सोचा कि इतना तो मुश्किल है send to former farmer only little more than half इसलिए उसने सोचा कि किसान को आधे से कुछ ही ज़्यादा भेजने में वो लोग समर्थ हो पाए कि आधे से जितना अधिक। He put the money in an envelope addressed to Lencho and with it a letter containing only a single words as a signature God और आधे से ज़्यादा पैसों उसमें डाल के उन्होंने लिफाफे में वो सब पत्र के साथ रखते हुए डाल के ऊपर उस उन्होंने सिर्फ भगवान यानी गॉड <clears throat> के नाम से संबोधित किया कि भगवान की तरफ से मानो कि वापस उसे रिटर्न्स लेंचो को मिलने वाला हो। The following Sunday, the following Sunday, Lencho came a bit earlier than usually to ask if there was a letter for him. कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि अगले रविवार को ये पूछने के लिए लेंचो की लेंचो ये पूछने के लिए कुछ जल्दी आ गया कि मेरा कोई पत्र आया है यहाँ पे।
It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster ये डाकिया स्वयं था, उसने उसको पत्र पकड़ा है कि हाँ तुम्हारा ये पत्र आया है। Experiencing the contentment of a man who has performed a good deed looked on from his office. जब डाकिया ने उसे पत्र पकड़ाया तो डाकपाल भी वहीं पर्दे के पीछे से कर्टेन यानी सर्दे देखना चाह रहा था कि कोई व्यक्ति को संतोष मिलता है तो कैसा अनुभव करता है। एक अच्छा, जिसने एक अच्छा कार्य किया था कि लेंचो का विश्वास नहीं टूटने के लिए जितने ज़्यादा पैसों हो सकते थे इकट्ठे करके भेजे थे, वो अपने कार्यालय में से साइड से दोस्तों उसको देख रहा था। Lencho showed not the slightest slightest यानी हल्की सी सरप्राइज, यानी लेंचो ने हल्का सा भी आश्चर्य महसूस नहीं किया ऑन सीइंग the money, पैसा देखकर। उस, उसे तो पूरा विश्वास था ना। Such was his a confidence, ये उसका विश्वास था। But he became angry when he counted the money, लेकिन जैसे ही पैसे उसने गिने तो उसे बड़ा क्रोध सा आया। एंग्री यानी क्रोधित हुआ। God could not have made a mistake, भगवान से गलती नहीं हो सकती। Nor could he have denied, denied यानी इनकार करना। Lencho what he had request, और भगवान ने मेरी प्रार्थना को, जो मैंने सौ पेसोस की प्रार्थना की थी, उसको भी <clears throat> इनकार नहीं कर सकते। Immediately Lencho went to the window to ask a paper and ink. वापिस लेंचो खिड़की पे आता है और एक इंक, स्याही और पेपर पत्र लिखने के लिए माँगता है। On the public writing table, और पब सार्वजनिक जो टेबल होती है उस पर बैठ के फिर से लिखने लग जाता है। He started to right, फिर से लिखना प्रारंभ करता है। With much wrinkling of his brow, उसकी जो भ्रकुटियाँ थी वो सलवटें पड़ी हुई थी, आक्रोश था उसमें जब वो लिखता है पत्र को, भाव आवेश उसकी भावभंगिमा यहाँ दर्शाई जा रही है दोस्तों। Caused by the effort he had to make to express his ideas, वो अपने विचारों को प्रकट करने के लिए अपनी जो उसकी सलवटें हैं वो नज़र आ रही है। When he finished, जब उसने पत्र को लिखना बंद किया, he went to the window to buy a stamp, तो वापस खिड़की के खिड़की खिड़की पे जाता है, एक टिकट खरीदता है। विच ही लिक्ड, उसे <clears throat> थूक से चिपकाता है। एंड डेट एफिक्स्ड, एफिक्स्ड यानी चिपकाना, लिक्ड यानी उसे चिपकाता है। The envelope with a blow of his fist, और मुक्की मार के उसके ब्लो यानी प्रहार करना, फिस्ट यानी मुक्की से। The moment the letter fell into the mail box the post master went to open it. जब वो डाल के चला जाता है तो पोस्ट मास्टर डाकपाल स्वयं जाता है और देखता है कि देखिए इसने क्या लिखा है। It said, तो उस पत्र में लिखा गया था, God of the money that I asked for only seventy pesos. तो उसने पत्र में लिख रखा था कि हे भगवान, जो मैंने तुमसे पैसे मांगे थे सौ पेसोस, उसमें से मात्र सत्तर पेसोस ही रिच्ड मी, मेरे पास पहुँच पाए। सेंड मी द रेस्ट, बचे हुए तीस पेसोस भी मुझे भेजें। क्योंकि डाकघर के जो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी थे, एम्प्लॉयर थे, वो मात्र दोस्तों सत्तर पैसों से भेज पाए थे, पूरे कलेक्ट कर नहीं पाए थे। तो उसने वही लिखा कि सत्तर पैसों से पहुंच पाए, तीस पैसों से नहीं पहुंच पाए, बचे हुए भी मुझे भेजें। गॉड से प्रार्थना कर रहा है पत्र में दोबारा। Since I need it very much, मुझे इनकी बहुत अधिक ज़रूरत है।
अधिक आवश्यकता है। But don't send it to me through the mail because लेकिन इन्हें डाक के द्वारा मुझे नहीं पहुंचाए। The post office employee are a bunch of crooks Lencho क्योंकि जो पोस्ट ऑफ़िस के जो एम्प्लॉयज़ है, कर्मचारियों का जो बंच यानी गुच्छा है, समूह है, वो क्रुक्स यानी धूर्त है, चालाक है। क्रुक्स यानी चालाक कह दो, धूर्त कह दो, तेज तर्राट कह दो सरल भाषा में। इतना कह के लेंचो अपना नाम लिख देता है। इस तरीके से दोस्तों, <clears throat> ये आपका जो फ़र्स्ट चैप्टर था लेटर टू गॉड ईश्वर को एक पत्र, परमात्मा को एक पत्र। इसमें अपन को किसी भी आदमी के विश्वास का मैसेज ये निकल के आता है कि विश्वास हो तो लेंचो जैसा हो। और इससे एक चीज़ और देखने को मिलती है कि कई दफ़े गलत अंडरस्टैंडिंग भी कर ली जाती है कि पोस्ट ऑफिस के कर्मचारियों ने उसको हेल्प बतौर सत्तर पैसों भेजे और लेंचो ने सोचा कि तीस पैसों इन्हीं कर्मचारियों ने रख लिया। तो उन्होंने उनको एक धूर्त चालाक का तो ऐसा भी हो जाता है कि अच्छे करने वाले को भी मिसअंडरस्टैंडिंग में अपन ले लेते हैं, गलत समझ लेते हैं। तो ये अपन को एक बहुत अच्छा मैसेज है कि देखो माने तो पत्थर है, माने तो फिर उसमें भगवान है, पत्थर में ही भगवान का निवास है। तो विश्वास तो इतना ही अटल और दृढ़ निश्चय वाला, रिजोल्यूशन वाला होना चाहिए, दृढ़ संकल्प वाला होना चाहिए। वहम की दवा ने दोस्तों कटले में मिलती है ना जोरी बाज़ार में। और जब ऐसा विश्वास होता है तो वो आदमी बहुत ही कर्मठ और उसे एक बहुत ही अमूर्त नहीं दिखने वाले परमात्मा का सपोर्ट मिलता है और वो अपने जीवन में आगे छोटे मोटे कष्टों से उभर कर आगे निकल जाता है। Please listen this audio again and again and try to it understand with me. मेरे साथ इसे समझने का प्रयास करें। मैंने इसको एक बिल्कुल सरल लैंग्वेज में आपको समझाने का प्रयास किया है। पहले समराइजेशन किया था फर्स्ट लेक्चर में और इसको दो <clears throat> पार्ट में मैंने क्लियर किया है। Okay, go ahead, best of luck.